नमस्कार दोस्तों मेरा नाम शेव धीरज है आज हम टॉपिक लेने वाले हैं क्लाउट किचन के सेल को और क्लाउट किचन के प्रॉफिट को आप लोगों ने कई सारी वीडियो देखी होंगी जिसमें कि आपको पताया जाता है कि एक महीने में या 30 दिन में किसी एक क्लाउट किचन ने 8 लाग की सेल कर ली या किसी ने इतने पैसे की फंडिंग उठा ली तो एक्च्वल में क्या सही है जी हां ये सही हो सकता है इसमें कोई दो रहे नहीं है पर एक्च्वल में उनको प्रॉफिट कितना हुआ है मैं आपको एक स्क्रीन शॉट लगा दूँगा यहां जो कि सुबह मुझे एक मैसिज आया यह लगबग जनवरी से क्लाउट किचन चला रहे हैं इनकी मंतली सेल धाई से तीन लाग रुपे है पर मंत के एंड में जब इनको अपने वेंडर्स को पेमेंट करनी होती है अपने सप्लायर्स को पैसा देना होता है यह अपने अपने कि इनकी सिर्फ यही देखेंगे कि पर महिने 3.0.000.000.000 के सेल हो रहे है तो बहूत बड़ा एमांट हो जाता है अगर हम लोग बात करें पूरे साल की तो वो हमारा 30 बटीस से 34 चछटिस लाग करीब हमारा पर मंत में हो जाता है जो कि बहुत यह बड़ा एमांट हो जाता ए स्टिति में इवन जैसे ही मैंने इस वीडियो का स्टेटस अपने वर्टसप पे डाला तो मुझे लगबग दो मैसीज आ गए एक मनीश का था जो गुजरात से हैं जो की सेम सिच्वेशन फेस कर रहे हैं पर यह सारे पैसे जाते कहां हैं अगर आपकी सेल इतनी अच्छी हो रही है तो यह पैसे एक्चुल में जा रहे है तो आपको यह समझना होगा एक स्क्रीन शोट और लगा दूँगा मैं इसरार का यह बुकनेशवर्स है जितना मुझे ख़याल है इनका कहना है कि भाइया यह क्रीम है क्रीम को यह फ्रीज में लखें बाहर रखें क्रीम इनकी खराब हो जा रही है मैंने आपको ये दो scenario या तीन scenario क्यों बता है ये तीनो scenario को सिंग करने का मतलब यही है कि हमें अपने processes के बारे में मालूम नहीं है हर कोई जानता है आपको एक cloud kitchen खोलना होता है आप एक दुकान खोल के बैठ जाते हो एक shop खोल के बैठ जाते हो आप अपना समान बेचते हो client आपके पास आता है आपको पैसे देता है और आप उसको समान देख देते हो और मन्त के end में अप सारे अपनी payments को भी भर देते हो पर यहाँ पर बात आती है process की कि हम अपने processes follow कर रहें नहीं कर रहें to be very frank आप लोग जो भी start करते हैं आप लोगों को processes बिल्कुल नहीं मालूम होते हैं हर कोई अपना लेखा जो का रखता है पर उन्हें लेखा जो का किस रूप में रखना चाहिए कैसे रखना चाहिए वो उनको नहीं मालूम होता क्योंकि हम लोग as a startup ही कहते हैं और हमें नहीं मालूम है कि processes क्या होते हैं तो यहीं सारी चीज़े मैं आप लोगों को अपने वीडियो में बताता हूँ अपने courses में आप लोगों को बताता हूँ अब जब हम लोग process follow करते हैं सबसे पहले जब हम लोग process follow करते हैं तो हमें एक guideline मिल जाती है खुद के काम करने के लिए जो हमारे यहां काम कर रहा है उससे काम करवाने के लिए और जो हमारा product है उसको किस तरीके से एक अच्छे डंग से लोगों के साथ में प्रेजिंट करें उसकी packaging कितनी रखें उसको कम से कम कैसे सस्ता करके उसकी जो production cost है उसकी कम करें और उसको अच्छे दामों पे बेचें तो यह सारी चीजे हमारे processes से होती है उसके बाद अगर manpower है manpower को कैसे हम लोग proper utilize करें एक employee हमारे लिए कैसे अच्छे से से काम करेगा हम जाद से जदा order कैसे ला सकते है और जो order हमारे पास जो जिसने भी client क्लाइंट ने हमारे पस brother कर दिया है तो दुबारा वह हमारे पास order क्यों करेगा या फिर हमें direct order क्यों नहीं कर रहा है वह unique is jednak के पास-पास बार-बार क्यों जा रहा है इसके अलावा हमारे inventories होती है, हमारे cleaning processes होते हैं, हमारे transport के processes होते हैं, तो यह सारे processes, मैं अपनी videos में, अपने courses में सिखाता हूँ, तो यही सारे चीजे होती हैं, जो कि आपके जो profit margin को decide करती हैं, अगर आप यह processes follow नहीं कर रहे हैं, तो आप कभी भी पता नहीं लगा पाएंगे, क्योंकि start-up में हमारे पास पैसा होता है, अगर हमारी जेब से भी पैसा जाता है, तो हमें लगता है कि अगले महीने margin आ जाएगा, profit आ जाएगा, क्योंकि अभी हमारे starting है, पर अगर हमारे processes सुरू से ही होते हैं, कोई 30 दिन में 8 लाक रुपे कमा दे रहा है, कोई 2 करोड के समों से बेश देता है, कोई कुछ भी बेश देता है, पर आपको यह समझना है, मुझे सिर्फ 1 लाक की मैं sale कर लूँ और मुझे 30 जार रुपे बच जाए, कहने का मतलब है कि आपको अपने profit का ratio बढ़ाना है, ना कि अपनी sale का, sale का ratio बढ़ना बहुत अच्छी बात है, पर अगर यह profit यहाँ पर कम हो रहा है, तो उसके कोई माइने नहीं रह जाते, अगर आप चाहते हैं मेरे courses वगएरा लेना, मुझे बाते करना, वीडियो में तब तके लिए जाहिंद।